हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel Shani C4 online classes में। आज हम बात करेंगे, यहाँ पे सीखेंगे हम लोग कुछ जीवधारियों के वैज्ञानिक नाम। कुछ जीव कुछ जीवधारियों के वैज्ञानिक नाम के बारे में हम लोग यहाँ पे देखेंगे, ठीक है, और सीखेंगे। सबसे पहला हम बात करते हैं मनुष्य। मनुष्य इंग्लिश में क्या कहते हैं इसे हम लोग? मैन कहते हैं। इसका वैज्ञानिक नाम क्या होता है? होमोसेपियंस। क्या होता है इसका वैज्ञानिक नाम? सब लोग पढ़ो एक बार, Homo sapiens. H O M O Homo sapiens, S A P I E N S, Homo sapiens. मनुष्य का वैज्ञानिक नाम क्या हुआ? होमो सेपियंस। दूसरा हम देखते हैं मेढक। मेढक को इंग्लिश में क्या कहते हैं हम लोग? फ्रॉग। मेढक को इंग्लिश में क्या कहते हैं? फ्रॉग। और इसका वैज्ञानिक नाम क्या होता है? Rana tigrina. Rana tigrina, T I G R I N A. तो मेढक का वैज्ञानिक नाम क्या हुआ? राना टिग्रीना। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे, तीसरा देखते हैं हम लोग बिल्ली। क्या देखते हैं हम लोग इसको? बिल्ली। और बिल्ली का वैज्ञानिक नाम, सॉरी, बिल्ली को इंग्लिश में कहते हैं कैट। और इसका वैज्ञानिक नाम होता है फेलिस डोमेस्टिका। क्या होता है? Felis domestica, D O M E S T I C A, Felis domestica. बिल्ली का वैज्ञानिक नाम क्या होता है? फेलिस डोमेस्टिका। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं हम लोग, देखते हैं यहाँ पे कुत्ता। क्या है आपका? कुत्ता, जिसे इंग्लिश में कहते हैं डॉग। डॉग का वैज्ञानिक नाम क्या होता है? Canis familiaris, C A N I S, Canis familiaris, F A M I F A M I L I A R I S. ठीक है, केनिस फेमिलियरिस। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, जैसे आपको पता है गाय, ठीक है, हर घर घर में पाई जाती है। ठीक है, इंग्लिश में क्या कहते हैं इसे? काऊ। और गाय क्या होती है? हम सबकी माता होती है। माता मतलब हम सबकी क्या होती है? बॉस होती है। तो बॉस इंडिकस कहाँ पाई जाती है ये?
ठीक है, बॉस इंडिकस। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग मक्खी। मक्खी इंग्लिश में क्या कहते हैं इसे? House fly, H O U S E. क्या कहते हैं इस इंग्लिश में? House fly, H O S E F L Y, house fly. इसका क्या होता है? Musca domestica, M U S C A, Musca, या कुछ लोग मुस्का पढ़ते हैं, डोमेस्टिका, डोमेस्टिका। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे हम आम। क्या देखते हैं यहाँ पे? आम। आम को इंग्लिश में क्या कहते हैं? मैंगो। और इसका वैज्ञानिक नाम क्या होता है? Mangifera indica, M A N G I F E R A, Mangifera indica. हम स्पेलिंग बोल भी देते हैं जिससे आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो, ठीक है, मैंजीफेरा इंडिका। नेक्स्ट आता है आपका धान। धान, सॉरी धान ब्रैकेट इधर लग गया। धान को इंग्लिश में कहते हैं rice, R I C E, rice. धान का वैज्ञानिक नाम क्या होता है? Oryza sativa, Oryza sativa. Next आता है आपका मटर। मटर को सब जानते ही होंगे, मटर को इंग्लिश में कहते हैं पी। इसका वैज्ञानिक नाम क्या होता है? Pisum sativum, P I S U M, Pisum sativum, S A T I V U M, Pisum sativum मटर का वैज्ञानिक नाम होता है। फिर आता है, क्या आता है हमारा? सरसों। सरसों को इंग्लिश में कहते हैं mustard, M U S T A R D. Mustard का वैज्ञानिक नाम क्या होता है? Brassica, B R A double S I C A, Brassica campestris, C A M P E S T R I S, campestris, Brassica campestris. Next आता है अपना चना, सॉरी लिखने में मिस हुआ, चना। चना इंग्लिश में क्या कहते हैं इसे? ग्राम। क्या कहते हैं? ग्राम। इसका वैज्ञानिक नाम क्या होता है? Cicer arietinum, C I C E R, Cicer arietinum, A R I E N T I U M, arietinum. फिर नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे, नेक्स्ट देखते हैं क्या? गेहूं।
किसका वैज्ञानिक नाम? गेहूं। गेहूं की इंग्लिश में क्या कहते हैं? वीट। और गेहूं का वैज्ञानिक नाम क्या होता है? Triticum aestivum, T R I Triticum, T R I T I C U M, Triticum aestivum, E S T I V U M, Triticum aestivum गेहूं का वैज्ञानिक नाम हुआ। तो यहाँ पे हम लोग एक बार जल्दी से याद कर लेते हैं। यहाँ पे देखते हैं, क्या देखते हैं, यहाँ पे देखते हैं मनुष्य। मनुष्य का वैज्ञानिक नाम क्या होता है, जिसे इंग्लिश में कहते हैं मैन, होमो सेपियंस। क्या होता है मनुष्य का वैज्ञानिक नाम? होमो सेपियंस। मेरे साथ याद करो, मनुष्य का वैज्ञानिक नाम क्या हुआ? होमो सेपियंस। नेक्स्ट आता है आपका, क्या आता है आपका? मेढक, जिसे इंग्लिश में क्या कहते हैं? फ्रॉग। क्या कहते हैं? फ्रॉग। ठीक है, कहते हैं नहीं भैया बारिश में क्या होते हैं मेढक, बहुत बोलते हैं। ठीक है, ओके। और वो क्या, जिसे हम क्या कहते हैं इस इंग्लिश में? राना टिग्रीना। ठीक है, राना टिग्रीना। ठीक है, ओके। अब आता है बिल्ली। बिल्ली क्या होती है इंग्लिश में क्या कहते हैं इसे? कैट। और बिल्ली कैसी? बिल्ली, कुत्ता, गाय, ये सभी कैसे? पेट एनिमल है। पेट एनिमल मतलब समझते हो पालतू जानवर, जिसे हम लोग घरेलू, मतलब जो घरेलू या पालतू, ठीक है ना, मतलब पालने के लिए जिसका हम प्रयोग करते हैं ना, बिल्ली को, गाय को, डॉग को, ठीक है ना। डोमेस्टिका मतलब होता है घर, घर से रिलेटेड, ठीक है, डोमेस्टिका घरेलू, ओके। तो फेलिस डोमेस्टिका, फेलिस डोमेस्टिका बिल्ली का वैज्ञानिक नाम हुआ। कैट का वैज्ञानिक नाम क्या हुआ आपका? फेलिस डोमेस्टिका। अब आता है इसी तरह से डॉग, किसकी बात करते हैं? डॉग का वैज्ञानिक नाम क्या होता है? कैनिस फैमिलियरिस, क्योंकि ये हम लोगों की फैमिली में रहती है। याद करने का तरीका है, थोड़ा सा हम लोग रिलेट कर लेते हैं। तो क्या होता है, ये हम लोगों की फैमिली में रहते हैं, डॉग हम लोगों के साथ रहते हैं हमेशा, ठीक नहीं, ओके। एज आ एक, एज आ एक फैमिली मेम्बर की तरह, ओके, एक फैमिली मेम्बर की तरह एक डॉग जो होता है वो हम लोगों की फैमिली के साथ रहता है। तो थोड़ा सा याद करने के लिए हम शब्दों को रिलेट कर देते हैं अपनी फैमिली से। तो केनिस फैमिलियरिस क्या होता है इसका वैज्ञानिक नाम? केनिस फैमिलियरिस हुआ, ओके। नेक्स्ट चलते हैं अब गाय। गाय क्या होती है? हम सबकी माता होती है, ओके। और याद करने के लिए हम लोग थोड़ा सा रिलेट करते हैं। गाय हम सबकी क्या होती है? बॉस होती है। क्या होती है? हम सबकी बॉस होती है। और गाय पाई कहाँ जाती है? इंडिया में। कहाँ पाई जाती है? इंडिया में पाई जाती है। तो याद करने का थोड़ा तरीका है, हम लोग थोड़ा रिलेट कर देते हैं, ओके। तो गाय क्या होती है? इंग्लिश में काउ कहते हैं, जो कि गाय क्या है? हम सबकी बॉस है। और, और हम सबकी बॉस कहाँ पाई जाती है? वो इंडिया में पाई जाती है। तो याद करने का थोड़ा तरीका है हम लोग, जिससे हम लोगों को आसानी से और जल्दी याद हो जाए। तो क्या होता है? बॉस इंडिकस। क्या होता है? Bos indicus.
फिर आता है मक्खी। मक्खी को इंग्लिश में कहते हैं हाउस फ्लाई। हाउस फ्लाई आपको पता है हाउस मीन्स होता है घर और फ्लाई मतलब होता है उड़ना। तो मतलब क्या होता है, जिसके पास विंग्स होता है, जो जिसके पास पंख होता है वही तो उड़ सकता है। तो हाउस फ्लाई मतलब मक्खी। आप देखो यहाँ पे देखो, अगर कोई मक्खी है सपोज that वो किसी प्लेस पे बार बार आके क्या हो रही है, उस पर सिट हो रही है, आ करके बैठ रही है, ठीक है, फिर आप उसको क्या कर रहे हो, उड़ा दे रहे हो, फिर आके बैठ जा रही है, फिर आके बैठ, तो क्या होता है, गुस्सा आती है और गुस्सा आने पे हम लोग क्या करते हैं, तो उसको पूरा मसक देते हैं पैरों से या हाथों से कैसे भी, ठीक है। तो क्या कर देते हैं इसको हम लोग मसक देते हैं पूरी तरह से, तो क्या होती है वो मर जाती है, ठीक। और कहाँ मर जाती है, हमारे घर में, ठीक, या कहीं घर के आसपास या कहीं घर में रहती है, बार बार मक्खी परेशान कर रही है, तो हम लोग क्या करते हैं, तो उसको मसक देते हैं, जिससे वो क्या होती है, वो घर में ही मर जाती है। तो थोड़ा शब्दों को हम क्या करते हैं, रिलेट कर देते हैं, जिससे हमें आसानी से याद हो जाए। तो मस्का डोमेस्टिका हम लोग मसक देते हैं, डोमेस्टिक मतलब तो घर में ही, ओके। तो मस्का डोमेस्टिका हम लोग क्या कर देते हैं, मक्खी को मसक देते हैं पूरी तरह से, जिससे वो डिस्ट्रॉय हो जाती है, ठीक है, नहीं आई I mean mean, वो डेड हो जाती है, ठीक है। तो अब नेक्स्ट चलते हैं हम यहाँ पे मैंजीफेरा इंडिका, जिसे हम लोग कहते हैं आम। जानते हो फलों का राजा किसे कहते हैं हम लोग, आम को कहते हैं, ओके। अब हम बात करते हैं मैंजीफेरा, नाम से रिलेट कर लो इसके, इसके नाम से रिलेट करो। आम को इंग्लिश में मैंगो कहते हैं। तो देखो M A N G I, Mangifera indica, कुछ लोग मैंगीफेरा पढ़ते हैं, ठीक है। तो मैंजीफेरा इंडिका, तो ये आम क्या होता है, फलों का राजा होता है, और ये भी बॉस की तरह हमारे इंडिया में ये भी क्या होता है, पाया जाता है, ठीक है। तो मैंजीफेरा इंडिका आम कहाँ पे पाया जाता है, इंडिया में बहुत ज़्यादा पाया जाता है। ऐसा याद करने के लिए हम लोग रिलेट कर देते हैं, तो मैंजीफेरा इंडिका, ओके। इसको याद करने के लिए कैसे कैसे हम लोग समझेंगे इसको, मैंगो, इसके स्पेलिंग से कोरिलेट कर दो इसको। यहाँ पे देखो मैंजी, M A N G I, मैंजी, फिर यहाँ पे फेरा इंडिका, मैंजीफेरा इंडिका। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, समझते हैं धान। धान का वैज्ञानिक नाम क्या होता है, ओराइजा सैटिवा। ओराइजा सैटिवा मतलब कहते हैं ना कि धान को जल्दी से काट लो नहीं तो वो और आ जाएगा, मतलब गांव की भाषा है, ठीक है, नहीं गिर जाएगा सारा पक करके। वो अपने आप ही एक ऐसी कंडीशन आती है कि जो राइस का जो प्लांट होता है वो अपने आप से ही अपने आप झड़ करके गिरने लगता है आफ्टर राइपिंग, मतलब पकने के वो बाद, ठीक है नहीं। तो और आ जाएगा जल्दी से उसे क्या कर लो, हम हम लोग उसको सेट कर लेते हैं, कहीं ना कहीं रख लेते हैं उसको ला करके। तो क्या कहते हैं उसे, धान का वैज्ञानिक नाम क्या हुआ, ओराइजा सैटिवा, ठीक।
अब बात करते हैं हम नेक्स्ट चलते हैं मटर। इंग्लिश में क्या कहते हैं? पी, जो कि सब जानते हैं। मटर को क्या कहते हैं इंग्लिश में? पी। और इसका नाम कैसे याद करेंगे? पाइसम सैटिवम। किसका कैसे याद करेंगे? पाइसम सैटिवम, इसका नाम हम लोग याद कर लेंगे। ठीक, नेक्स्ट आता है सरसों। सरसों जिसे इंग्लिश में मस्टर्ड कहते हैं, इंग्लिश में क्या कहते हैं? मस्टर्ड कहते हैं। ठीक है, ओके। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे ये आपका ब्रेसिका कैम्पेस्ट्रिस, क्या है यहाँ पे आपका ये ब्रेसिका कैम्पेस्ट्रिस सरसों है, इसका वैज्ञानिक नाम क्या होता है? ब्रेसिका कैम्पेस्ट्रिस। फिर बात करते हैं चना की बात करते हैं। चना का वैज्ञानिक नाम क्या होता है? सीसर एरिटिनम। क्या होता है? सीसर एरिटिनम क्या होता है? चना का वैज्ञानिक नाम होता है। नेक्स्ट आता है हमारा गेहूं। गेहूं को इंग्लिश में क्या कहते हैं? व्हीट कहते हैं। इसका वैज्ञानिक नाम होता है ट्रिटिकम एस्टिवम होता है। क्या होता है? ट्रिटिकम एस्टिवम होता है। सन उन्नीस सौ तिरपन में कैरोलस लीनियस नाम के वैज्ञानिक ने क्या किया था? इसको, इसको क्या किया था? वर्गीकरण किया था इनका। ठीक है नहीं, ओके। कितने सन में, थोड़ा सा जानने के लिए, सन सत्रह सौ तिरपन ईस्वी में, सन कितने, सेवनटीन, सेवनटीन फिफ्टी थ्री ईस्वी में। वैज्ञानिक का नाम क्या था? कैरोलस लीनियस। कैरो, सॉरी मिस हुआ, कैरो, Carolus, Carolus Linnaeus, Linnaeus, Carolus Linnaeus. इन्होंने क्या किया था? सेवनटीन फिफ्टी थ्री, सत्रह सौ तिरपन ईस्वी में क्या किया था? इन सबको एक क्लासिफिकेशन दिया था। क्या दिया था? एक क्लासिफिकेशन दिया था, एक वर्गीकरण दिया था इन्होंने। और यही कारण है, यही कारण है कि इन्हें हम लोग फादर ऑफ टेक्सोनॉमी भी कहते हैं। क्या कहते हैं? फादर ऑफ टेक्सोनॉमी कहते हैं। Taxonomy, N O M Y. यही कारण है कि जो हम लोग कैरोलस लीनियस को फादर ऑफ टेक्सोनॉमी कहते हैं, वर्गीकी का जन्मदाता, या इसे हम लोग कहते हैं वर्गीकी का जन्मदाता कह सकते हो आप, वर्गीकी का जन्मदाता या पिता कह सकते हो आप। ठीक है, जन्मदाता या पिता। ठीक, क्वेश्चन आ सकता है, आपसे पूछ सकता है, थोड़ा सा आपको दिखने में थोड़ा प्रॉब्लम हो रही होगी तो हम ऐसे कर देते हैं। तो मतलब ये होता है कि आपसे क्वेश्चन ये पूछ सकता है कि वर्गीकी का पिता, फादर ऑफ टेक्सोनॉमी किसे कहते हैं, तो आप टिक लगा दोगे, आपको मालूम होगा पहले से ही कि कैरोलस लीनियस को फादर ऑफ टैक्सोनॉमी कहते हैं। और किस सन में इन्होंने ये इस क्लासिफिकेशन को दिया था? 1753, 1753 ईस्वी में इन्होंने दिया था, ठीक है। और यहाँ पे, यहाँ पे आप देख रहे होगे, यहाँ पे दो शब्द आपको दिख रहा है, दो शब्द आपको दिख रहा है, ठीक है, जो कि ये दो शब्द जानते हो कैरोलस लीनियस ने कहा था ये वंश होता है और दूसरा क्या होता है आपका जाति होता है। इस यहाँ पे लिख देते हैं थोड़ा सा, ये आपका क्या है, ये आपका वंश है, ये आपका वंश है और ये आपका क्या है, ये जाति है, ठीक, ठीक है। ये आपका जो शब्द है ये वाला, ये पूरा और ये वाला, ये आपका वंश है और ये आपका जाति है, जिसे इंग्लिश में जीनस कहते हैं और इसे हम इंग्लिश में स्पीसीज कहते हैं। क्या कहते हैं? स्पीसीज कहते हैं। शायद आपको अब क्लियर हो गया होगा, ये आपका वंश है, ये आपका वंश है और ये आपका क्या है, ये आपका स्पीसीज है, जाति है। फिर ये आपका क्या है, ये भी राना आपका क्या है, वंश है और टिग्रिना क्या है आपका जाति है। इसी तरह इसमें फिलिस क्या है आपका वंश है और डोमेस्टिका क्या है आपका एक जाति है। तो जैसे मनुष्य का वैज्ञानिक नाम क्या होता है, होमोसेपियंस। तो होमो क्या है इसका एक वंश है और सेपियंस क्या है, मनुष्य की एक जाति है। तो दो शब्दों से मिलकर के बना है होमो सेपियंस। तो होमो क्या है आपका वंश है और सेपियंस क्या है, जाति है, ठीक है। इसी तरह से ले लेते हैं एग्जाम्पल, मटर में ले लेते हैं फॉर एग्जाम्पल के लिए कि मटर में देखो ये क्या है आपका एक वंश है और ये आपका सैटिवम क्या है आपका जाति है। I hope आप, आपको सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। कुछ वैज्ञानिक, अ, कुछ जीवधारियों के वैज्ञानिक नाम हम लोगों ने सीखा और मैं उम्मीद ये करता हूँ कि आप सभी को डाउट क्लियर हो गया होगा। तो please like subscribe and my, uh, please like subscribe to my channel and share it. Thanks for watching to my video. Thank you.